नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pabbly Hindi में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है how to create Medium post from WordPress। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही अमेजिंग ऑटोमेशन सीखेंगे WordPress और Medium के बीच में कि जब भी WordPress पे कोई न्यू पोस्ट पब्लिश होगी तो हम ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट को शेयर कर सकते हैं Medium पर भी। जी हाँ, पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर है। तो ये ऑटोमेशन आपके लिए कैसे यूजफुल हो सकता है, तो एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। तो मान लीजिए मैं एक ऑनलाइन स्टोर रन कर रहा हूँ WordPress पे इको फ्रेंडली प्रोडक्ट से रिलेटेड। अब मैं चाहता हूँ कि जब भी मैं कोई न्यू आर्टिकल या ब्लॉग पोस्ट करता हूँ WordPress पे उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट से रिलेटेड, तो मैं ऑटोमेटिकली वो सेम आर्टिकल को शेयर करना चाहता हूँ Medium पर भी। तो ये ऑटोमेशन बनाने के बाद मेरे लिए ये यूजफुल कैसे हो सकता है, तो इससे मेरा जो ऑडियंस बेस है वो बढ़ेगा और जो Medium पर मेरे ऑडियंस है वो मेरी स्टोर को भी विजिट करेंगे। ठीक है, तो आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से। इधर पर हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। ट्रिगर में आपको लेना है WordPress, एक्शन स्टेप में आप लेंगे Medium और पूरा प्रोसेस इजीली हो जाएगा। और मजे की बात यह है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की जरूरत नहीं है, आप बहुत ही आसानी से पूरा ऑटोमेशन बना सकते हैं। तो क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं, तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
तो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी स्क्रीन पे। आपको वीडियो में लास्ट तक बने रहना है जिससे आपको पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझ में आ जाए। तो सबसे पहले आपके इधर पर WordPress का अकाउंट लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में, यहाँ पर आपको Medium का अकाउंट भी लॉगिन कर लेना आपके ब्राउज़र में। तो दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि जब भी हम WordPress पे कोई न्यू ब्लॉग या आर्टिकल पोस्ट करते हैं, पोस्ट क्रिएट करते हैं, तो हम ऑटोमेटिकली वो सेम पोस्ट को शेयर करना चाहते हैं Medium पर भी। ओके, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस बिना किसी तरीके। सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग ऑटोमेशन टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पर क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट्स से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ create medium post from WordPress. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके अकॉर्डिंग जो भी नाम रखना चाहते हैं आपकी वर्कफ्लो का वो आप इधर पर रख सकते हैं। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं वर्कफ्लो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे।
और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है when this happens, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है do this, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर आपके ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है, एक्शन में आप वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो आप करवाना चाहते हैं आपकी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो सबसे पहले आप ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में आपको इधर पर चूज़ करना है WordPress. ओके, तो यहाँ पर हम चूज़ करते हैं WordPress. ट्रिगर इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है न्यू पोस्ट पब्लिश्ड, और आपको इधर पर एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल यहाँ पर बहुत ही अमेजिंग रोल प्ले करता है, यह एज अ ब्रिज की तरह काम करता है। और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से आपको इधर पर WordPress और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करना है। तो नीचे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कैसे आपको ये पूरा प्रोसेस करना है। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आप वेबहुक यूआरएल की मदद से WordPress और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वेबहुक यूआरएल को यहाँ से कर लेना है कॉपी, और नीचे आप देख सकते हैं शो हो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना log in to the application where you have added the webhook URL into a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले हमको वेबहुक यूआरएल की मदद से WordPress और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। उसके बाद हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है WordPress में, जिसकी मदद से इधर पर हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव हो। ओके, तो मैं आपको ले चलता हूँ WordPress पे। पहले हम वेबहुक का सेटअप करते हैं। तो इधर पर आपको जाना है सेटिंग्स में, इधर पर आपको ये डब्ल्यू बी वेबहुक्स यहाँ पे नजर आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको इधर पर जाना है सेंड डेटा वाली बटन पे, और फिर आपको इधर पर चूज़ करना है post created. Okay, post created के लिए इधर पर हम वेबहुक का सेटअप कर रहे हैं। यहाँ पर हम ऐड वेबहुक यूआरएल पे क्लिक करते हैं और इधर पर फिर आपको आपके वेबहुक को कोई नाम दे देना है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं मेरे वेबहुक को नाम देता हूँ न्यू डेमो वन, और वेबहुक यूआरएल में हम पर्टिकुलर वेबहुक यूआरएल ऐड कर देते हैं जो हमको Pabbly Connect से मिला है। तो हमने इस वेबहुक यूआरएल को कर लिया था कॉपी, हम सिंपली इसको यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट। ओके, इधर पर हम क्लिक करते हैं ऐड फॉर पोस्ट क्रिएट, और आप इधर पर देख सकते हैं हमने इधर पर वेबहुक का सेटअप कर लिया। इधर पर न्यू डेमो वन वन करके एक वेबहुक क्रिएट हो गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, इधर पर तीन डॉट्स पे जाना है, आपको इधर पर जाना है सेटिंग्स में, और फिर आपको इधर पर चूज़ करना है post triggers on selected post type post रखना है, triggers on initial post status change to published. Okay, जब भी कोई न्यू पोस्ट पब्लिश होगी WordPress में, जब हमारा रेस्पॉन्स हमको कैप्चर होगा Pabbly Connect में। ओके, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं सेव सेटिंग्स वाली बटन पे, और आप इधर पर देख सकते हैं सेटिंग सेव्ड। तो यहाँ पर हमने वेबहुक का सेटअप कर लिया है। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, एक टेस्ट सबमिशन करूँगा। इधर पर आप देख सकते हैं शो रहा है waiting for webhook response. तो हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है जिसकी मदद से इधर हमको Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव हो। तो इधर हम एक न्यू टेस्ट पोस्ट क्रिएट करेंगे WordPress में। तो यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ पोस्ट पे। यहाँ पर हम जाते हैं ऐड न्यू पोस्ट पे, और इधर पर हम एक न्यू पोस्ट क्रिएट करते हैं। ओके, तो इधर पर मैं पोस्ट का टाइटल ऐड कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने टाइटल ऐड कर दिया एक्सपैंडिंग इको फ्रेंडली होराइजन, और यहाँ पर मैं मेरा कंटेंट ऐड कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने कंटेंट भी ऐड कर दिया है। In today's world the importance of eco friendliness can not be overstated as we strive towards a more sustainable future, expanding our horizon is crucial. तो यहाँ पर मैंने एक सिंपल सा कंटेंट यहाँ पर ड्राफ्ट कर लिया है। ओके, इधर पर आप फॉर्मेट चूज कर सकते हैं जैसे कि standard gallery, image, link, code, video etcetera. Okay, इधर पर आप कैटेगरी चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कैटेगरी रख रहा हूँ फॉर एग्जाम्पल ब्लॉग। ओके, और इधर पर हम सिंपली क्लिक करते हैं पब्लिश वाली बटन पे, और आप इधर पर देख सकते हैं पोस्ट पब्लिश। यहाँ पर हम व्यू पोस्ट पे क्लिक करते हैं तो इधर पर हमने एक न्यू पोस्ट क्रिएट कर ली, एक न्यू ब्लॉग हमने इधर पर पोस्ट करा है WordPress पे। ओके, सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect पे, और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। इधर पर कैटेगरी शो रही है ब्लॉग। उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं पोस्ट परमा लिंक यहाँ पर रिसीव हो गई, मतलब इस पर्टिकुलर लिंक को ओपन करके हम ब्लॉग रीड कर सकते हैं। उसके बाद आप इधर पर देख सकते हैं कुछ अदर डिटेल्स जैसे कि पोस्ट स्टेटस यहाँ पर शो रहा है पब्लिश, इधर पर हमको पोस्ट नेम यहाँ पर शो रहा है एक्सपैंडिंग इको फ्रेंडली होराइजन, यहाँ पर हमको कंटेंट भी शो हो रहा है। उसके बाद आप कुछ अदर डिटेल्स देख सकते हैं। तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने इधर पर WordPress में एक न्यू पोस्ट क्रिएट करी, उसका रेस्पॉन्स हमने इधर पर कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको सेम पोस्ट को शेयर करना है Medium पर भी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्शन स्टेप में आएंगे, चूज़ ऐप में आपको इधर पर सर्च करना है Medium और नीचे से आपको Medium चूज़ कर लेना है। एक्शन इवेंट आपको इधर पर चूज़ करना है क्रिएट पोस्ट। सिंपली यहाँ पर आप क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे, तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Medium अकाउंट। तो बेसिकली आपको इधर पर जो Medium का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव कनेक्शन शो होते हैं। और अगर आप इधर पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको इधर पर डालना है टोकन, और ये टोकन आपको कहाँ से मिलेगा तो नीचे इन्फॉर्मेशन गिवन है, आपको ये रीड करना है, इधर से आप टोकन जनरेट कर सकते हैं। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कैसे आप टोकन जनरेट कर सकते हैं। तो आपको आ जाना है आपके Medium के अकाउंट पे, इधर पर आपको जाना है प्रोफाइल पे, फिर आपको इधर पर जाना है सेटिंग्स में, और फिर आपको इधर पर जाना है सिक्योरिटी एंड ऐप्स पर। ओके, फिर आपको इधर पर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है इंटीग्रेशन टोकन्स पे। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जिस्टिंग टोकन्स यहाँ पर शो रहे हैं। आपको इधर पर आपके टोकन को कोई नाम देना है, फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ टेस्टिंग, और फिर आपको इधर पर गेट टोकन पे क्लिक करना है। तो आप इधर पर देख सकते हैं न्यू टोकन यहाँ पर जनरेट होकर आ गया। इसको मैं इधर से कर लेता हूँ कॉपी। ओके, सिंपली यहाँ पर हम टोकन वाली फील्ड में इसको कर देते हैं पेस्ट। आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे।
और आपका जो Medium का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड्स देख सकते हैं, user, author, post title, content format, post content और कुछ अदर फील्ड्स। तो सबसे पहले इधर पर आप यूज़र ऑथर चूज़ कर लेंगे, यहाँ पर मैं यही रहने दूंगा। पोस्ट टाइटल आपको इधर पर मैप करना है प्रीवियस स्टेप से, मतलब आपको इधर पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ समझना है कि आपको इधर पर मैनुअली टाइप नहीं करना, आपको इधर पर मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रिस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है। तो यहाँ पर हमको पोस्ट टाइटल मैप करना है। तो पोस्ट टाइटल क्या है, एक्सपैंडिंग इको फ्रेंडली होराइजन्स। तो ये हमने पोस्ट टाइटल मैप कर दिया। तो ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी, मतलब प्रीवियस स्टेप से डेटा मैप करा, इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आपका वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू रिस्पॉन्स आपको रिसीव्ड होगा प्रीवियस स्टेप में, वो रिस्पॉन्स ऑटोमेटिकली इस रिस्पॉन्स की जगह जाएगा, ये रिस्पॉन्स चेंज हो जाएगा क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको इधर पर ध्यान रखना है। ओके, उसके बाद कंटेंट फॉर्मेट इधर पर आप चूज़ कर लेंगे H T M L markdown, यहाँ पर मैं एच टी एम एल रख रहा हूँ। उसके बाद पोस्ट कंटेंट हम इधर पर मैप कर देते हैं, तो यहाँ पर हम पोस्ट कंटेंट मैप कर देते हैं। ये पोस्ट का कंटेंट है, ये हमने मैप कर दिया। और इधर पर हम यू आर एल में जो पोस्ट परमा लिंक है, जो यू आर एल है, वो इधर पर हम मैप कर देते हैं। ठीक है, इधर पर आप टैग्स इंसर्ट कर सकते हैं अगर आप टैग इंसर्ट करना चाहते हैं तो। और पब्लिश स्टेटस आप इधर पर रख सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, ड्राफ्ट, पब्लिश, अनलिस्टेड। यहाँ पर मैं पब्लिक रख रहा हूँ। सिंपली यहाँ पर हम क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे, और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। यहाँ पर हमको पोस्ट का टाइटल शो हो रहा है, पब्लिश स्टेटस यहाँ पे पब्लिक शो हो रहा है, मतलब हमारा जो पोस्ट है वो पब्लिश हो गया है Medium पे, और इधर पर कुछ अदर फील्ड्स। ओके, तो बेसिकली हमने हमारे ऑटोमेशन को यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। आइए चेक करते हैं Medium पे, और आप इधर पर देख सकते हैं जस्ट now एक न्यू पोस्ट यहाँ पर क्रिएट हो गई है, एक्सपैंडिंग इको फ्रेंडली होराइजन्स, और आप इधर पर पोस्ट का कंटेंट भी देख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप WordPress को कनेक्ट कर सकते हैं Medium के साथ कि जब भी आप WordPress में कोई न्यू पोस्ट पब्लिश करेंगे, चाहे वो कोई आर्टिकल हो, ब्लॉग हो, तो उसको आप डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं ऑटोमेटिकली इंस्टेंटली Medium पर भी। ओके, इधर पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये ऑटोमेशन एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। तो दोस्तों क्या आप भी इस पूरे ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस ऑटोमेशन को टेस्ट करना चाहते हैं, तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी अमेजिंग ऑटोमेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।